सो हेलो, मेरा नाम है अभिषेक और स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे प्यारे से चैनल पे जिसका नाम है JR College. तो जैसा कि आपको पता है कि इस चैनल के ऊपर हम लोगों ने एक नया और एक फ्रेश बैच शुरू किया हुआ है हमारे इलेवेंथ और ट्वेल्थ स्टैंडर्ड के बच्चों को। नया क्यों कह रहा हूं, क्योंकि एक बैच ऑलरेडी हम लोगों ने कंप्लीट कर दिया था हमारे जो हमारा जो मेन चैनल है JR Tutorials उसके ऊपर, सही है। तो अगर आप लोग को आगे के वीडियोस कंटिन्यू में देखने रहना तो आप वहां पे भी जा सकते हैं, सही है। इस चैनल के ऊपर भी हम लोग आप लोग को लेक्चर बाय लेक्चर हर एक चीजें पढ़ा रहे हैं, सही है। हम लोग ने 12th biology की बात करूं तो हम लोग ने स्टार्ट किया था हमारा एट्थ लेसन जिसका नाम क्या है, Respiration एंड Circulation, सही बात है। और इसमें हमारा छठवां लेक्चर चल रहा है, इसका मतलब ऑलरेडी मैंने पांच लेक्चर अपलोड किए हुए हैं। तो जिस भी बच्चे ने कोई भी लेक्चर मिस किया होगा जरूर से देख लेना, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, बहुत आसान तरीके से मैंने आप लोग को समझाई हुई है, सही है। तो एक बार देख जरूर से लेना। लेक्चर स्टार्ट करने से पहले आपको एक चीज बता दूं कि अगर आप लोग ने अभी तक हमारे JR Tutorials का एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं किया है तो इसे जरूर से डाउनलोड कर लेना। बहुत इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है, आप लोग के लिए बहुत यूजफुल होगी। प्ले स्टोर के ऊपर जाना, वहां सर्च कर लेना, वहां पे आप लोग को बहुत सारे क्वेश्चन पेपर देखने के लिए मिलेंगे जब आपके बोर्ड आने वाले होंगे, तो ये प्रैक्टिस करने के लिए वहां पे आप लोग को नोट्स भी देखने के लिए मिलेंगे, तो डाउनलोड जरूर से कर लेना। अगर आपको कोई डाउट होता है मेरे से रिलेटेड, मेरे पूरे जितने भी मैंने टॉपिक पढ़ा है उनसे रिलेटेड कोई फीडबैक देना है तो भी आप आ सकते हो मेरे इंस्टाग्राम पे, ये मेरे इंस्टाग्राम का आईडी है, ठीक है। आप वहां पे आ सकते हो, वहां पे मुझे फॉलो भी कर सकते हो, सही है। तो स्टार्ट करें, चलो आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। देखो हम लोग ने जब ये लेसन स्टार्ट किया था मैंने आपको बताया था कि दो पार्ट में हम लोग को इस लेसन को पढ़ना है। एक है हमारा Respiration वाला part and the another one is Circulation वाला पार्ट, सही है। Respiration ऑलरेडी हम लोग ने कंप्लीट कर दिया हमारे पांच लेक्चर्स के अंदर, सही है। तो पूरा का पूरा Respiration कंप्लीट कर रखा है, सारे के सारे टाइप्स ऑफ Respiration के साथ सब कुछ मैंने पढ़ा दिया है, तो नहीं देखा तो देख लेना। आज इस लेक्चर से बच्चों हम लोग स्टार्ट करेंगे हमारे Circulation का पार्ट, ठीक है। Circulation के अंदर मेनली हमारा ब्लड हमको पढ़ना पड़ेगा, ब्लड के अंदर कौन कौन सी चीजें होती है, प्लाज्मा को पढ़ना पड़ेगा, मतलब ढेरों सारी चीजें हम लोग पढ़ेंगे ब्लड के बारे में। फिर हम लोग बात करेंगे हमारे हार्ट के बारे में, हार्ट का स्ट्रक्चर देखेंगे, हार्ट का फंक्शन देखेंगे, हार्ट किस तरीके से हमारे बॉडी में एक्ट कर रहा है, क्या क्या काम है वो देखेंगे, सही है। तो बहुत सारी चीजें हम लोग को Circulation में पढ़नी है, सही है। तो स्टार्ट करते हैं आज का ये लेक्चर। देखो जब हम लोग स्टार्ट करें बच्चों, अगर हम लोग Circulation की बात करें तो अभी तक आप लोगों को क्या लगता है Circulation का काम क्या है, हमारे बॉडी में जो सर्कुलेटरी सिस्टम है उसका काम क्या है। देखो मैं आप लोगों को समझाता हूं। अगर मैं बात करूं, ठीक है, देखो अगर मैं बात करूं डाइजेस्टिव सिस्टम की, मैंने आप लोगों को बताया था कि हमारे बॉडी में जितने भी सिस्टम्स हैं सब एक दूसरे से कोरिलेट करते हैं, सारे के सारे फंक्शन एक दूसरे के ऊपर निर्भर है, सही बात है। तो अगर मैं बात करूं हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम की, मान लो ये हमारा स्टमक है, this is the stomach, सही है। फिर यहां से हमारे स्मॉल इंटेस्टाइन आते हैं, सही है, और यहां से हमारे लार्ज इंटेस्टाइन, सही बात है, ऐसे हमारा लार्ज इंटेस्टाइन है।
कुछ ऐसा हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम दिखता है, सही है। तो हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम में होता क्या है, जो भी हम खाना खाते हैं, जो भी हम खाना खाते हैं वो आता है इस स्टमक के अंदर। मान लो जो भी आपका फूड मॉलिक्यूल है वो कहां पे आता है, इस स्टमक के अंदर। और इस स्टमक के अंदर जितने भी न्यूट्रिएंट्स हैं वो सारे के सारे एब्जॉर्ब कर लिए जाते हैं इन स्टमक की वॉल्स के द्वारा, या फिर हम लोग कह सकते हैं इन इंटेस्टाइन की वॉल्स के द्वारा, या फिर आपके स्मॉल इंटेस्टाइन और लार्ज इंटेस्टाइन। इनका फंक्शन यही है कि जो भी न्यूट्रिएंट्स है आपके फूड मॉलिक्यूल के अंदर उनको एब्जॉर्ब कर लिया जाए। तो मैं इन द सेंस कह सकता हूँ ग्लूकोज एब्जॉर्ब होता है। अगर आप डाइजेस्टिव सिस्टम पढ़े तो आपको पता होगा ग्लूकोज बहुत सारी चीजें एब्जॉर्ब करते हैं हम लोग। हम लोग प्रोटीन्स को एब्जॉर्ब करते हैं, लिपिड्स को एब्जॉर्ब करते हैं, फैट को एब्जॉर्ब करते हैं, सही है। तो ये सारी चीजें हम लोग एब्जॉर्ब करते हैं हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम से। और एब्जॉर्ब करके डालते कहाँ है, यहां से एक ब्लड वेसल आई है, समझ रहे हो, यहां से एक ब्लड वेसल आई है, तो हम जितने भी हमारे न्यूट्रिएंट्स हैं वो सारे के सारे कहां डाल देते हैं, इस ब्लड वेसल के अंदर। सही बात है, ये सारे के सारे कहां चले जाते हैं, इस ब्लड वेसल के अंदर चले जाते हैं। फिर अभी हम लोग ने इसके पहले ही वाले पार्ट में Respiration पढ़ा था। This is the respiratory system, ये है आपके लंग्स है, ठीक है। अब इसके अंदर क्या आया हुआ है, हमारा ऑक्सीजन आता है बाहर से। जब आप ब्रीदिंग करोगे तो ब्रीदिंग के थ्रू क्या आता है, यहाँ पे ऑक्सीजन आता है, सही है। और इसके अंदर जो CO2 रखा हुआ है वो यहाँ से निकल जाता है एक्सपिरेशन के थ्रू। अभी हम लोग ने पढ़ा हुआ है ये सारी चीजें, सही है। तो ये जो ऑक्सीजन आया हुआ है आपके लंग्स के अंदर, लंग्स के अंदर ऐसे छोटे छोटे बैग लाइक स्ट्रक्चर होते हैं जिन्हें हम लोग एल्वियोलाई कहते हैं, सही बात है। तो ये एल्वियोलाई से ये सारा का सारा ऑक्सीजन कहाँ पे चला जाता है, आपके ब्लड के अंदर चला जाता है, सही है। सारा का सारा ब्लड कहाँ चला, सारा का सारा ऑक्सीजन कहाँ चला जाता है, आपके ब्लड के अंदर चला जाता है। ये बात हम लोग ने पढ़ी है, सही बात है। और कौन कौन सी चीजें ट्रांसफर होती है हमारे ब्लड के, देखो हमारे बॉडी के अंदर बहुत सारे एंडोक्राइन ग्लैंड्स हैं, ऐसे ग्लैंड्स जो अपना सिक्रीशन, उनका सिक्रीशन क्या है, कुछ हार्मोन सिक्रीट करते होंगे, तो वो अपना जो सिक्रीशन है वो भी कहाँ डाल दे रहे हैं, वो लोग ब्लड के अंदर डाल दे रहे हैं। समझ में आ रही बात? तो मतलब मैं ऐसा कह सकता हूं कि आपके बॉडी के अंदर जो भी चीज ट्रांसफर करनी है एक जगह से दूसरी जगह, उसके लिए आपका ये ब्लड काम कर रहा है। समझ में आ रही है, समझ में आ रही बात, ठीक है। इसका मतलब क्या है, blood in the sense circulatory system. तो आपके सर्कुलेटरी सिस्टम का काम क्या है, आपके सर्कुलेटरी सिस्टम का मैं एक काम लिख सकता हूं, that is transferring, transferring of material, material कह लो या फिर सब्सटेंस कह लो, from one place, one place to another in body. सही बात है। मतलब अगर आपके बॉडी में कोई भी चीज को एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर करना होगा, अगर आपके बॉडी में कोई भी चीज को एक जगह से दूसरी जगह पर ट्रांसफर करना होगा तो आप कौन से सिस्टम का सहारा लोगे, दैट इज सर्कुलेटरी सिस्टम का। सही बात है। अब ये कहां जा रहे हैं, हम लोग को पता है अगर इसके अंदर ग्लूकोज है, सही है, और इस यहां से ऑक्सीजन आ गया तो ये कहां जाएंगे, आगे चल के किसी एक सेल के अंदर चले जाएंगे, सही है। सेल के अंदर ऑक्सीजन चला जाएगा, सेल के अंदर ही ग्लूकोज चला जाएगा और इसके अंदर एटीपी बनेगा, अभी हम लोग ने पढ़ा है, सही है। और इसके अंदर जो CO2 बना हुआ होगा वो वापस किसके अंदर आ जाएगा, इस ऑक्सीजन के अंदर आ जाएगा, और ये CO2 वापस देखो यहां से ट्रांसफर होके एक्सपिरेशन के थ्रू निकल जाता है। समझ में आ रही बात? तो मतलब आपके बॉडी के अंदर जितनी भी चीजें ट्रांसफर करनी है एक जगह से दूसरी जगह पर, उन सारे चीजों में कौन आता है भैया, कौन काम करता है, दैट इज आपका सर्कुलेटरी सिस्टम। समझ में आई बात? तो सर्कुलेशन का मतलब समझ में आ गया, क्या काम है इस सिस्टम का वो समझ में आ गया, सही है। अब ये सिस्टम कैसे वर्क कर रहा है बच्चों, ये सारे की सारी सिंपल डिफ्यूजन से या फिर हम लोग कह सकते हैं ऑस्मोसिस से वर्क कर रहे हैं। ऑस्मोसिस मतलब क्या कि कोई भी चीजें एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर हो रही है ना, तो ये डिफ्यूजन कहलाया जा सकता है। मतलब यहाँ पे कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा है, मैंने आप लोगों को याद करो पढ़ाया था एक्सटर्नल Respiration में कि यहाँ पे ऑक्सीजन की कॉन्सेंट्रेशन 104 पीपी, सॉरी 104 mmHg होती है, सही है, और यहाँ पे कितनी होती है 40। तो कोई भी चीज यहाँ से यहाँ ट्रांसफर होगी, हमेशा चीजें हायर कॉन्सेंट्रेशन से लोअर कॉन्सेंट्रेशन ट्रांसफर होती है, सही बात है। तो इसका मतलब क्या है कि हमेशा चीजें डिफ्यूजन वाला रास्ता ही फॉलो कर रही है। डिफ्यूजन मतलब क्या, higher concentration to lower concentration जाओ। अगर इसके बीच में कोई वॉल आ गई, कोई सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन आ गई, तो इसी को हम लोग ऑस्मोसिस कह देंगे, पढ़ा है ना हम लोग ने, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है कि आपके बॉडी के अंदर सारा का सारा चीजें ट्रांसफर हो रहा है बिकॉज ऑफ दिस ब्लड, और इस ब्लड में कोई भी चीज आ कहां से रही है, या तो वो ऑस्मोसिस के थ्रू आ रही है या तो वो डिफ्यूजन के थ्रू आ रही है। क्लियर है, ये समझ में आ गया, मीनिंग समझ में आ गया। नेक्स्ट चलते हैं बच्चों, नेक्स्ट चलते हैं हम लोग types of blood vascular system. Blood vascular system क्या है? Blood vascular system is nothing but a circulatory system. ये बस एक सर्कुलेटरी सिस्टम को कहने का फैंसी तरीका है और कुछ नहीं है। तो ब्लड वैस्कुलर सिस्टम दो प्रकार के हैं, हमें पढ़ना है एक्चुअल में। ब्लड वैस्कुलर सिस्टम दो प्रकार के हैं। सबसे पहला है बच्चों ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम या फिर ओपन ब्लड वैस्कुलर सिस्टम कह सकते हो। मैं लिखता हूं ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम। अब इसका मतलब क्या है, इसका मतलब क्या है, देखो ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम का मतलब यह है कि जिस भी पर्सन के अंदर या फिर पर्सन में तो नहीं, जिस भी ऑर्गेनिज्म के अंदर ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम फॉलो होगा उसके अंदर उसका जो ब्लड है ना बच्चों वो वेसल्स में नहीं ट्रेवल होगा। हमारे बॉडी में कैसा होता है, हमारे बॉडी में वेसल्स है, हमारे बॉडी में ब्लड ऐसी थोड़ी फैल जाता है कहीं पे भी, ऐसा नहीं होता ना। हमारे बॉडी के अंदर बच्चों छोटे छोटे वेसल्स है, छोटे छोटे पाइप जैसा स्ट्रक्चर है और उनके अंदर ही ब्लड फ्लो होता है। बट ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम की बात करें तो ब्लड तो फ्लो होगा पूरे बॉडी में, बट विदाउट एनी पाइप्स या फिर विदाउट एनी ब्लड वेसल्स। समझ में आ रही बात? तो उनके बॉडी में ऐसे ही ब्लड वेसल्स फ्लो हो जाता है। जैसे कॉकरोच का एग्जांपल आप लोगों ने पढ़ा होगा, लास्ट ईयर आप लोगों ने कॉकरोच पढ़ा था। मान लो दिस इज द कॉकरोच, एक कॉकरोच बना रहा हूं, कॉकरोच के अंदर ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम होता है। मैंने आपको पढ़ाया था कि 13 चेंबर ऑफ हार्ट होता है कॉकरोच के अंदर, ऐसे 13 चेंबर का क्या होता है, हार्ट होता है। This is the heart of the cockroach, सही है, काउंट कर लेना, मैंने काउंट नहीं किया। तो यहाँ पे इतने ज्यादा चेंबर ऑफ हार्ट है और यहां से एक छोटी सी ब्लड वेसल आती है, छोटी सी ब्लड वेसल आती है और ये क्या कर देती है, पूरे के पूरे ब्लड को ऐसे पूरे के पूरे बॉडी में पोर कर देती है, समझ रहे हो? तो मतलब इसके अंदर कोई ब्लड वेसल नहीं है, आपके पूरे के पूरे ब्लड में ही, सॉरी आपके पूरे के पूरे बॉडी में ही आपका ब्लड घूम रहा है, समझ रहे हो? तो ऐसे सर्कुलेटरी सिस्टम को हम लोग क्या बोलते हैं, ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम, जहां पे कोई ब्लड वेसल इन्वॉल्व ना हो, या फिर हम लोग कह सकते हैं ब्लड वेसल तो होती है पर कैपिलरी नहीं होती। वहां पे आपके जो सेल्स होते हैं ना, अब मान लो इसके बीच में कोई सेल पड़ा है जिसको ऑक्सीजन चाहिए, सही है, तो पहली बात तो ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम इतना अच्छा है ही नहीं कि वो ऑक्सीजन के लिए यूज किया जाए। इसलिए हम लोगों ने देखा था कि कॉकरोचेस के अंदर कभी भी सर्कुलेटरी सिस्टम से सर्कुलेटरी सिस्टम से आपका ऑक्सीजन ट्रैवल नहीं करता, वो अलग ही यहाँ से पाइप से ट्रैवल कर देता है ना। हम लोग ने पढ़ा है ना, जब आपने कॉकरोच पढ़ा होगा तो आप लोग ने ये चीजें पढ़ी होंगी कि यहाँ पे छोटे छोटे पाइप रहते हैं जिसको ट्रैकिया ये चीजें कहते हैं हम लोग, वहां से डायरेक्ट ऑक्सीजन इन सेल्स के अंदर चला जाता है। इसीलिए जो कॉकरोच का जो ब्लड होता है उसे हम लोग हीमोलिम्फ कहते हैं, क्योंकि वो व्हाइट कलर का होता है, उसके अंदर कोई पिगमेंट प्रेजेंट नहीं होते। पिगमेंट करेंगे ही क्या जब उनको ऑक्सीजन को ट्रैप ही नहीं करना है। हमारे बॉडी में पिगमेंट होते हैं हीमोग्लोबिन, क्योंकि उनको ऑक्सीजन को ट्रैप करके चलना पड़ता है, सही है। बट इनके अंदर Respiration तो हो ही नहीं रही, तो क्या हो रहा है इनके अंदर भैया? इनके अंदर जो बाकी के न्यूट्रिएंट्स हैं वो जा रहे हैं इन ब्लड के अंदर, जो वेस्ट मटेरियल है वो जा रहा है इस ब्लड के अंदर। समझ में आ रही बात? ठीक है। तो इसका जो ब्लड है बच्चों वो एक्चुअल में व्हाइट कलर का होता है, मेरे को रेड से बनाना ही नहीं चाहिए था। इनका जो ब्लड है वो व्हाइट कलर का होता है, जिसे हम लोग हीमोलिम्फ कहते हैं, सही है। और ये पूरे बॉडी में क्या हो जाता है, पोर हो जाता है। तो इसके अंदर कोई भी छोटे छोटे हम लोग बोल सकते हैं कैपिलरीज नहीं है या फिर ब्लड वेसल्स नहीं है इनके ब्लड को घुमाने के लिए। ऐसे सर्कुलेटरी सिस्टम को हम लोग ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम कहते हैं। समझ में आई बात? जिसमें आपका ब्लड ओपन घूम रहा हो। और हमारे अंदर क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम है जिसमें हमारा ब्लड वेसल्स में घूमता है। अब इसका फायदा क्या है, क्यों जरूरी है भैया क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम? बहुत सारे बच्चे मुझसे पूछते हैं। देखो, देखो, अगर आपके बॉडी में, अगर आप इमेजिन करो कि आप घर पे पानी भर रहे हो, ठीक है, और आपने क्या किया, एक पाइप से पानी को ऐसे जमीन पे फ्लो ऐसे फैला दिया, ठीक है, तो वो पानी जो है वो जमीन पे जब बहुत ज्यादा सरफेस एरिया कवर कर लेगा तो वो बहुत ही धीरे धीरे बढ़ेगा, मतलब उसके ऊपर प्रेशर ज्यादा नहीं लग रहा, सही बात है, वो बहुत ही स्लो स्लो बढ़ेगा क्योंकि वो कम प्रेशर में है। बट अगर मैं वही पानी किसी पाइप के थ्रू पास कराऊं, मान लो मोटर लगा दूं और वही पानी किसी पाइप के थ्रू पास कराऊं, तो वो बहुत ही जल्दी जाएगा ना बच्चों, वो बहुत ही फास्ट जाएगा, बहुत ही प्रेशर से जाएगा, वहां पे ब्लड प्रेशर बनेगा। समझ में आ रही बात? और हमारे बॉडी में देखो हार्ट यहाँ पे होता है, सही है, तो हमारे ब्लड को ऊपर तक ट्रैवल करना पड़ता है, ब्रेन तक ट्रैवल करना पड़ता है, एंटी ग्रेविटी फोर्स लगाना पड़ता है, सही है। तो उसके लिए प्रेशर होना बहुत जरूरी है और प्रेशर हमेशा ब्लड वेसल्स में ही बनेगा, कभी भी ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम में नहीं बनेगा। ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम जो छोटे छोटे ऑर्गेनिजम्स है, जो बहुत ही छोटे छोटे माइन्यूट माइन्यूट है, जिनको ज्यादा दूर तक ब्लड को ट्रैवल नहीं करवाना, उनके अंदर देखने के लिए मिलता है, सही है। तो हमारे अंदर देखने के लिए मिलता क्या है, क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम, ठीक है। क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम मतलब क्या, जिनके अंदर ब्लड कैपिलरीज प्रेजेंट होंगी, जिनके अंदर ब्लड वेसल्स प्रेजेंट होंगे, सही है। तो इसका मतलब क्या है कि जो आपका ब्लड है वो हमेशा एक पाइप में ही ट्रैवल होगा, एक ब्लड वेसल्स में ही ट्रैवल होगा, आपके बॉडी में एरा गैरा यहीं ऐसे ही कहीं भी ब्लड फ्लो नहीं होने वाला, सही है। तो यहां पे लिख दो always travel in blood vessel, समझ में आ रही बात? हमेशा ब्लड वेसल में अगर चीजें ट्रांसफर होंगी तो उसे हम लोग क्या कहेंगे बच्चों, क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम। अब आप लोग को ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम समझ में आ गया, आप लोग को क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम समझ में आ गया, लेकिन क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम भी दो प्रकार के होते हैं, ध्यान से सुनेंगे। क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम भी दो प्रकार के होते हैं। एक है आपका single circulation, the first is the सिंगल सर्कुलेशन। अब इसका क्या मतलब है, इसका क्या मतलब है, ये बच्चों हमें देखने मिलता है फिश के अंदर। सिंगल सर्कुलेशन हमें फिशेस के अंदर देखने मिलता है, ठीक है। तो मान लो मैं यहाँ पे एक फिश बना रहा हूं, इमेजिन अ फिश, इसे बनाए, ठीक है। चलो एक काम चलाओ फिश है, इमेजिन अ फिश, थोड़ी सी मोटी बनानी पड़ेगी कि मुझे चीज दिखानी है आपको, ठीक है। तो इमेजिन ये एक फिश है जिसकी यहाँ पे आंखें हैं, ये इसकी आंखें हैं बहुत प्यारी सी, यहाँ पे इसका मुंह है, इमेजिन कर लो, ठीक है। आप देखो जो फिश का हार्ट होता है ना बच्चों, फिश का हार्ट बच्चों टू चेम्बर्ड होता है। फिश का हार्ट कितना होता है, दो चेंबर का, तो मतलब एक चेंबर यहाँ पे और एक चेंबर यहाँ पे, ठीक है। फिश का जो हार्ट होता है वो हमेशा दो चेंबर का हार्ट होता है। क्लियर है, समझ में आ रही है बात। अब देखो होता क्या है, सबसे पहले आपके इस हार्ट के अंदर, आपके इस हार्ट के अंदर बच्चों डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आएगा। कौन सा ब्लड आएगा, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को मैं ब्लू से बना रहा हूं, सही है। तो यहां पे लिख दूं मैं, it is a deoxygenated blood, सही है, ठीक है। It is a deoxygenated blood. कहां पे आया है, आपके हार्ट के अंदर आया है, सही बात है। अब हार्ट क्या करेगा, इस एक आपके एक चेंबर से इस डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को रिसीव करेगा और दूसरे वाले चेंबर से यहां से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को क्या कर देगा, पुश कर देगा, सही बात है। पुश करने के बाद यहां से आपका ब्लड देखो अभी भी क्या है, अभी भी ये क्या है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड ही है। उसके बाद ये आपका डीऑक्सीजनेटेड ब्लड यहां पे एक दूसरे ऑर्गन के पास जाता है। यहां पे एक दूसरा ऑर्गन होता है बच्चों जिसे हम लोग कहते हैं फैरिंग्स। यहाँ पे फैरिंग्स नहीं, सॉरी गिल्स। यहाँ पे एक दूसरा ऑर्गन है जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, गिल्स। अब हम लोग को पता है कि फिशेस के अंदर जो भी Respiration है, हमारे पास लंग्स होता है, उनके पास गिल्स होते हैं, गिल्स के थ्रू वो लोग Respiration करते हैं, सही है। तो यहाँ पे क्या होगा, ध्यान से सुनेंगे, यहाँ पे क्या होगा, इस गिल्स के पास क्या जाएंगे, इस गिल्स के पास क्या जाएगा, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जाएगा, सही है। और ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड यहां से ऑक्सीजनेट होके निकलेगा, यहां से ऑक्सीजनेट होके निकलेगा। क्यों? क्योंकि ये गिल्स क्या करेगा, इसके अंदर ऑक्सीजन डाल देगा। क्लियर है। अब ये ऑक्सीजन, अब ये जो ब्लड है ये ऑक्सीजन दे किस, ऑक्सीजन देने के लिए किसके पास जाएगा, मान लो यहाँ पे सेल है, अब इस सेल को ऑक्सीजन चाहिए तभी तो ये आके चल के अपना Respiration करेगा। तो जैसे ही ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कहां पहुंचा, इस सेल के पास पहुंचा, तो इसके पास जो भी ऑक्सीजन था, इसके पास जो भी ऑक्सीजन था वो कहां चला जाएगा, इस सेल के पास अंदर चला जाएगा। और इस सेल के पास जो CO2 था वो कहां चला जाएगा, इसके पास चला जाएगा। मतलब ये वापस ब्लड क्या बन गया, ऑक्सीजनेटेड, सॉरी डीऑक्सीजनेटेड।
और ये वापस कहां चला जाएगा, इस वाले हार्ट के अंदर चला जाएगा। समझ में आई बात, समझ में आई बात। अब देखो यहां से हम लोग को क्या पता चलता है, यहां से हम लोग को एक चीज पता चल रही है बच्चों कि आपके हार्ट में, आपके हार्ट में जो ब्लड है वो सिर्फ एक ही बार आ रहा है। आपके हार्ट में जो ब्लड है वो सिर्फ एक ही बार आ रहा है, वो एक ही चक्कर मार रहा है, फिर उसके बाद वो गिल्स में चले जा रहा है, फिर वो छोटे छोटे सेल्स में चला जाएगा, फिर डीऑक्सीजनेट होकर फिर से हार्ट में आएगा। सही है। तो आपके हार्ट में जो आपका ब्लड है, आपके बॉडी का ब्लड है, आपका तो नहीं, जो फिशेस है उसके बॉडी का जो ब्लड है वो सिर्फ एक ही चक्कर मारता है। That's why it is known as single circulation. सही है। और जब मैं डबल सर्कुलेशन पढ़ाऊंगा ना तो आप लोग को ये ज्यादा अच्छे से क्लियर समझ में आएगा। समझ में आई बात, ठीक है। अभी I know आप लोग को थोड़ा अच्छे से नहीं समझा होगा, बट मैं जब डबल सर्कुलेशन पढ़ाऊंगा तो आप लोग को अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। ये आपको कंपेरिजन करोगे तो अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। अभी इतना समझा, एक और चीज समझ लो कि इस, इस फिश के हार्ट में हमेशा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आ रहा है, कभी भी ऑक्सीजनेटेड ब्लड आ रहा है क्या? नहीं आ रहा है। हमेशा क्या आ रहा है बच्चों, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। दिख रहा है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आया, इसने पंप किया गिल्स के पास, गिल्स ने ऑक्सीजन दिया, ये कहां चला गया, सेल्स के पास चला गया, फिर डीऑक्सीजनेट होकर इसके पास आ रहा है। That's why इसके हार्ट को बच्चों वीनस हार्ट कहते हैं, वीनस हार्ट कहते हैं, मतलब जहरीला हार्ट। इसके पास सिर्फ क्या आ रहा है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आ रहा है। समझ में आई बात, ठीक है। ये वाला ऑक्सीजनेटेड ब्लड था जो इसके पास आ ही नहीं रहा, समझ में आ रही बात। हमेशा ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड से ही डील कर रहा है, that's why it is a venous heart. Clear है। आ जाओ नेक्स्ट पे चलते हैं बच्चों, डबल सर्कुलेशन। अब डबल सर्कुलेशन क्या होता है? डबल सर्कुलेशन हमारे अंदर देखने के लिए मिलता है, ह्यूमंस के अंदर देखने को मिलता है, क्योंकि ह्यूमंस का जो हार्ट है वो चार चेंबर का होता है। तो मान लो यहां पे मैंने एक चेंबर बनाया, this is the one chamber, ठीक है, and here is the another chamber. Clear है? थोड़ा सा अच्छे से बनाते हैं, क्लियर है, ठीक है। तो ये आपका हार्ट है। अब देखो हार्ट को जब हम लोग स्टडी करते हैं ना, तो आप जिस भी पर्सन के हार्ट को स्टडी कर रहे हो वो आपके राइट साइड में है, आप, आपका जो लेफ्ट है वो उस पर्सन का राइट है ना, समझ रहे हो। तो इस वाले साइड को हम लोग राइट कहेंगे, इस वाले साइड को हम लोग लेफ्ट कहेंगे। क्यों? क्योंकि आप जिस भी हार्ट को स्टडी कर रहे हो वो पर्सन आपके ऐसे खड़ा होगा ना, तभी तो आप उसके हार्ट को देख रहे हो, और उस पर्सन का वो राइट होगा और ये लेफ्ट होगा, सही है। That's why it is a right side and it is a left side. ऊपर वाले पार्ट को हम लोग बच्चों एट्रियम कहते हैं, तो it is a right atrium and it is a right, और नीचे वाले पार्ट को हम लोग वेंट्रिकल कहते हैं, so it is a right ventricle. Clear है? वहीं अगर हम लोग इसकी बात करें तो it is a left atrium and it is a left ventricle. अब होता क्या है देखो, मान लो यहां पे है हमारा लंग्स या फिर मान लो यहाँ पे यहाँ पे है हमारा लंग्स, ठीक है, और यहाँ पे है हमारे बॉडी के सारे सेल्स, यहाँ पे हमारी पूरी बॉडी है जिसको ऑक्सीजन की जरूरत है। अब होता क्या है, जो बॉडी है वो ऑक्सीजन का यूज करके डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कहाँ भेज देती है, इस राइट एट्रियम में। कहाँ भेज देती है, राइट एट्रियम में। सो आपका जो ब्लड है वो यहाँ से ट्रेवल होके कहाँ चला गया, राइट एट्रियम में चला गया, और राइट एट्रियम से ये ब्लड कहाँ चला गया, राइट वेंट्रिकल्स। समझ में आई बात, ठीक है। क्या हुआ देखो ध्यान से सुनो, जो ब्लड बॉडी है, बॉडी ने deoxygenated blood, this is the deoxy blood, सही है। तो ये जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है ये ट्रेवल हुआ आपके राइट एट्रियम में, राइट एट्रियम से कहां गया, राइट वेंट्रिकल में, और राइट वेंट्रिकल से इसे पुश कर दिया जाएगा बच्चों लंग्स के पास। कहां पुश कर दिया जाएगा, लंग्स के पास। मतलब आपके लंग्स में कहां क्या चला गया है, that is deoxygenated blood, oxygen लेने के लिए, सही है। फिर ये ऑक्सीजन लेकर, ये जो ब्लड है जब इसको ऑक्सीजन मिल जाएगा इस लंग्स में, तो ये वापस आएगा इस right atri sorry left atrium में। कहां पे वापस आएगा ये, लेफ्ट एट्रियम में, और ये फिर कहां जाएगा, आपके लेफ्ट वेंट्रिकल में जाएगा, और लेफ्ट वेंट्रिकल से ये जो आपका ब्लड है ये पुश पुश होता है सारे के सारे बॉडी पार्ट्स तक। समझ में आई बात, क्या होता है हमारे बॉडी के अंदर, ध्यान से सुनो। आपके बॉडी से जो भी डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो सबसे पहले कहां पे रिसीव होगा, राइट एट्रियम में, सही बात है। फिर राइट एट्रियम के बाद ध्यान से सुनेंगे, राइट एट्रियम के बाद वो ब्लड कहां जाएगा, राइट वेंट्रिकल में जाएगा, सही बात है। फिर राइट वेंट्रिकल उसको पुश करेगा कहां पे, लंग्स के पास। अब लंग्स से वो डायरेक्ट बॉडी में नहीं चला जाएगा, वो वापस किसके पास आएगा, हार्ट के पास आएगा। कौन से पार्ट में आएगा, लेफ्ट एट्रियम में आएगा, सही है। और लेफ्ट एट्रियम से वो कहां शिफ्ट होगा, लेफ्ट वेंट्रिकल में, और लेफ्ट वेंट्रिकल उसको पुश करेगा बाकी के बॉडी के पास। ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड है, सही है। ये कौन सा ब्लड है आपका, ऑक्सीजनेटेड ब्लड है। क्लियर है, समझ में आ रही बात, समझ में आ रही बात है। इसका अब आप लोगों को देखने के लिए मिल रहा होगा कि आपका एक ब्लड आपके हार्ट के दो चक्कर लगा रहा है, सही है, एक डीऑक्सीजनेटेड के फॉर्म में और एक ऑक्सीजनेटेड के फॉर्म में। देखो डीऑक्सीजनेटेड के फॉर्म में जो ब्लड गया था लंग्स के पास, वही ब्लड वापस ऑक्सीजनेट होकर वापस हार्ट के पास आया, समझ रहे हो। तो इसने कितने चक्कर लगाए, एक ही ब्लड ने आपके हार्ट के दो चक्कर लगाए। That's why it is considered as double circulation. अब आप लोगों को समझ में आ रहा होगा इसको सिंगल क्यों बोलते हैं, सही है। अब इसको समझ में आ रहा है सिंगल क्यों बोलते हैं। देखो यहाँ पे डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आता है और डीऑक्सीजनेटेड ब्लड ही निकल जाता है। जब ये ब्लड ऑक्सीजनेट होता था तो वापस आता था क्या हार्ट के पास? नहीं, ये सीधा किसके पास चले जाता था, बॉडी के सेल्स के पास, और वापस डीऑक्सीजनेट होकर हार्ट के पास आता था। समझ में आई बात? तो यहाँ पे आपका जो ब्लड था वो हार्ट के एक ही चक्कर मारता था, that's why it is a single circulation. And यहाँ पे आपका जो ब्लड है वो आपके हार्ट के दो चक्कर मार रहा है, that's why it is a double circulation. Clear है, समझ में आ गया? So what is mean by single circulation and what is mean by double circulation, clear है? आ जाओ नेक्स्ट पे चलते हैं। अब नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे हमारे अपने सर्कुलेटरी सिस्टम की, क्योंकि हम अपनी ही बात करेंगे ज्यादातर। तो अगर सर्कुलेटरी सिस्टम ऑफ ह्यूमन की बात करें बच्चों, तो तीन ही चीजें बहुत ज्यादा जरूरी हो जाती है हमारे सर्कुलेटरी सिस्टम में। सबसे पहला और सबसे इंपॉर्टेंट हमारा हार्ट, ठीक है, जिसके बारे में हम लोग डिटेल में बात करेंगे। फिर दूसरा नंबर पे हमारे ब्लड वेसल्स, तीन प्रकार के ब्लड वेसल्स होते हैं। एक है आपके आर्टरीज, एक है आपके वेन्स और एक है आपके कैपिलरीज। सही है। आर्टरीज के अंदर क्या होता है? आर्टरीज के अंदर बच्चों हमेशा ऑक्सीजनेटेड ब्लड जाता है, वेन के अंदर हमेशा आपका डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आता है। सही है। और लास्ट है आपके ब्लड। समझ में आ रही बात? ठीक है। तो अगर हम अपनी बात करें तो हमारे सर्कुलेटरी सिस्टम के ये तीन बहुत ही इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है। सबसे पहला है हमारा heart, next blood vessels and the last one is blood. सही है। अब सबसे पहले हम लोग बात करते हैं इस ब्लड की। हम लोग धीरे धीरे करके चीजों की स्टडी करेंगे। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे इस ब्लड की, आखिरकार ब्लड के अंदर होता क्या क्या है। सही है। तो अगर मैं ब्लड की बात करूं बच्चों, तो ब्लड दो चीजों से बना हुआ है। अगर मैं ब्लड की बात करूं तो ब्लड दो चीजों से बना हुआ है। एक है आपका लिक्विड पार्ट और एक है आपके सेल्स, जिसे हम लोग फॉर्म्ड पार्टिकल भी बोलते हैं। सही है। तो एक है आपका लिक्विड पार्ट, इस लिक्विड पार्ट को बच्चों हम लोग कहते हैं प्लाज्मा। क्या कहते हैं? प्लाज्मा। और एक्चुअल में इस प्लाज्मा का कलर होता है येलो कलर, येलो कलर होता है, फिर स्ट्रॉ कलर भी लिखा रहता है कहीं कहीं। स्ट्रॉ का मतलब भी येलो ही होता है, एकदम हल्का येलो। ठीक है। तो एक्चुअल में आपके ब्लड येलो कलर का होता है, बट उसके अंदर बहुत सारे सेल्स घूम रहे हैं, दैट इज आरबीसीज घूम रहे हैं। बताऊंगा मैं आप लोगों को आरबीसी क्या होते हैं। ठीक है। तो अभी हम लोग बात करते हैं सिर्फ प्लाज्मा की। तो अगर मैं प्लाज्मा की बात करूं तो ये आपका लिक्विड पार्ट है आपके ब्लड का। ठीक है। और ये कितना प्रेजेंट होता है? ऑलमोस्ट 55%, ज्यादा नहीं है इतना, समझ रहे हो, ऑलमोस्ट 50 है बट थोड़ा सा ज्यादा है, दैट इज 55%। और दूसरे आपके कंपोनेंट क्या है? दैट इज सेल्स। सेल्स कह लो या फिर आपके फॉर्म्ड पार्टिकल कह लो। सही है, फॉर्म्ड पार्टिकल कह लो। समझ में आई बात? ठीक है। तो अगर मैं ब्लड की बात करूं, अगर आपके ब्लड दो चीजों से मिलकर बने हुए हैं, एक है आपका liquid part that is nothing but a plasma and our next part is that is cell, या फिर आप फॉर्म्ड पार्टिकल कह सकते हो। फॉर्म्ड पार्टिकल कितने परसेंट है भैया? ये 55 है, तो ये होंगे 45%, मतलब आपके 45% सेल्स प्रेजेंट होते हैं और आपके 55% that is blood plasma present होता है। जो ब्लड प्लाज्मा होता है उसका एक्चुअल कलर येलो होता है, येलो लिख लो या फिर स्ट्रॉ कलर लिख लो, स्ट्रॉ मतलब भी हल्का येलो ही होता है, समझ रहे हो, समझ रहे हो? ठीक है। अगर मैं बात करूं सिर्फ और सिर्फ प्लाज्मा की, अगर मैं सिर्फ और सिर्फ प्लाज्मा की बात करूं तो प्लाज्मा भी ऑलमोस्ट 90% वाटर से बना हुआ है। आपका जो प्लाज्मा है उसके अंदर बच्चों मोस्टली क्या प्रेजेंट है? वाटर प्रेजेंट है। कितना? 90%, समझ रहे हो? तो ज्यादातर आपका जो ब्लड प्लाज्मा है, जो आपका ब्लड के अंदर जो प्लाज्मा प्रेजेंट है दैट इज लिक्विड पार्ट, वो किससे बना हुआ है? वाटर से बना हुआ है। कितना? 90%, समझ रहे हो? इस 55 को अगर आप 100 कंसीडर करोगे तो इसके अंदर 90% क्या प्रेजेंट है? सिर्फ और सिर्फ वाटर प्रेजेंट है। ठीक है। और कुछ प्रोटीन्स प्रेजेंट है। नेक्स्ट हम लोग बात करें तो कुछ प्रोटीन्स प्रेजेंट है, सही बात है। अब कौन कौन से प्रोटीन को हमको पढ़ना है? तीन प्रोटीन है, तीन प्रोटीन है, ध्यान से सुनेंगे।
एल्ब्यूमिन, ठीक है, एक है आपका एल्ब्यूमिन, एक है आपका ग्लोब्यूलिन और एक है आपका फाइब्रिनोजेन। फाइब्रिनोजेन। और कोई भी प्रोटीन को नहीं पढ़ना, और जितने प्रोटीन दिए हुए हैं उनको इग्नोर करो, इन तीन प्रोटीन को पढ़ना है आप लोग को। ये तीन प्रोटीन सबसे ज्यादा है, सही बात है। तो आपके प्लाज्मा में मैंने क्या क्या बोला, प्लाज्मा के अंदर कौन कौन सी चीजें हैं। प्लाज्मा की अगर हम लोग बात करें तो आपका प्लाज्मा 90% किससे बना हुआ है, ऑलमोस्ट 90% किससे बना हुआ है, प्रोटीन से बना हुआ है, सॉरी वाटर से बना हुआ है, ठीक है। और कुछ परसेंट इसके प्रोटीन से भी बने हुए, जैसे सिक्स टू सेवन परसेंट आपका प्रोटीन है। और क्या क्या प्रेजेंट होता है, देखो हम हम लोग को पता है हमारे ब्लड के अंदर बहुत सारे न्यूट्रिएंट भी है जो कहाँ से आए हैं, डाइजेस्टिव सिस्टम से आए हैं, सही है। तो इसके अंदर बहुत सारे न्यूट्रिएंट भी हैं, बहुत सारे आयंस भी हैं, समझ रहे हो, बहुत सारे हॉर्मोन्स भी हैं। ये सारी चीजों को तो अभी हम लोग कंसिडर नहीं कर रहे हैं क्योंकि बहुत ही कम अमाउंट में होते हैं, बट ये सारी चीजें भी आपके ब्लड प्लाज्मा के अंदर ही मिक्स होते हैं, समझ में आई बात, ठीक है। तो इतनी चीजें आप लोगों को समझ में आ गई। अगर मैं इन प्रोटीन्स की बात करूं, ठीक है, अगर मैं स्पेसिफिकली इन प्रोटीन्स की बात करूं तो ये तीन प्रोटीन हम लोग को बहुत ही इंपॉर्टेंट है हमारे लिए और हमें पता होना चाहिए कि एक्चुअल में बनते कहां से हैं और इनका फंक्शन क्या है, सही बात है। सबसे पहले अगर मैं बात करूं बच्चों एल्ब्यूमिन की, ठीक है, तो एल्ब्यूमिन और ये जो फाइब्रिनोजेन है ये दोनों दोनों ये दोनों के दोनों बनते हैं लिवर के अंदर। कहां बनते हैं? लिवर के अंदर, समझ में आई बात, ठीक है। ये दोनों के दोनों कहां बनते हैं? लिवर के अंदर बनते हैं। अगर अगर आप लोग को एक चीज पता हो, जैसे मान लो आपका आर्टरी आई, ठीक है, आर्टरी किसी आर्टरीज किसी ऑर्गन के अंदर गई, मान लो दिस इज द ऑर्गन जहां जिसके अंदर आर्टरीज एंटर कर रही है और इनके सारे सेल्स को मुझे ऑक्सीजन देना है, सही है। तो यहां पे क्या होगी, आपकी जो आर्टरी है ना बच्चों, जैसे छोटे छोटे पार्ट्स में टूट जाएगी। ये जो आर्टरीज है ये सब छोटे छोटे पार्ट्स में क्या हो जाती हैं, टूट जाती हैं। इन छोटे छोटे पार्ट्स को हम लोग बोलते हैं कैपिलरीज, सही बात है। अब इन कैपिलरीज से होता क्या है, देखो कभी भी ब्लड बाहर नहीं आता, इन छोटे छोटे पार्ट्स के अंदर आपका ब्लड फ्लो हो रहा है, सही है, तो ये ब्लड कभी भी बाहर नहीं आता, इसके अंदर से कुछ लिक्विड्स बाहर आते हैं, उन लिक्विड्स को हम लोग इंटरस्टिशियल लिक्विड बोलते हैं, सही बात है। मतलब जो भी खाली स्पेस पे प्रेजेंट है उसको हम लोग इंटरस्टिशियल लिक्विड बोलते हैं, सही है। तो यहां से कुछ इंटरस्टिशियल लिक्विड यहां से बाहर निकल रहा है, समझ रहे हो, यहां से बाहर निकल रहा है। अब ये इंटरस्टिशियल लिक्विड पूरा का पूरा बाहर ना आ जाए और ये वापस अंदर चला जाए, इसको इसको ध्यान में रखने का काम, इसका फंक्शन किसका है, इस एल्ब्यूमिन का, समझ में आ रही बात, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है कि ये ऑस्मोटिक प्रेशर को मेंटेन करता है, ऑस्मोटिक प्रेशर को मेंटेन करता है, समझ में आई बात। और ये कहां बनता है, लिवर के अंदर बनता है, क्लियर है बात। एल्ब्यूमिन की बात करें तो कहां बनता है, ये लिवर के अंदर बनता है और इसका फंक्शन क्या है, दैट इज ऑस्मोटिक प्रेशर को मेंटेन करना, ठीक है। मैं बात करूं ग्लोब्यूलिन की, अलग से लिख लेते हैं, एक काम करते हैं, एल्ब्यूमिन Globulin and the next one is fibrinogen. ठीक है, इसकी बात कर ली हम लोग ने अभी। अगर मैं आप लोग को ग्लोब्यूलिन की बात बताऊं तो ग्लोब्यूलिन तीन प्रकार के होते हैं, एक आपका अल्फा, एक आपका बीटा और एक आपका गैमा। तीन प्रकार के होते हैं, एक आपका अल्फा, एक आपका बीटा और एक आपका गैमा। हम लोग इन दोनों की बात नहीं करेंगे क्योंकि ये हमारे सिलेबस में नहीं है। सही है, हम लोग बात करेंगे सिर्फ और सिर्फ गैमा ग्लोब्यूलिन की। इसको बनाते हैं बच्चों हमारे बॉडी के प्लाज्मा सेल। कौन बनाते हैं? प्लाज्मा सेल। मतलब हमारे बॉडी में जो भी डब्ल्यू बी सीज होते हैं, ठीक है, डब्ल्यू बी सी पढ़ाऊंगा मैं आप लोग को, जो भी हमारे बॉडी के अंदर नर्वस सिस्टम है, जो हमारा नर्वस सिस्टम है ना, वो आ, उस, वो किसको बनाते हैं? आपके गैमा ग्लोब्यूलिन को बनाते हैं। और ये एज अ एंटीबायोटिक काम करता है, एंटीबायोटिक काम करता है, समझते हो ना? एंटीबायोटिक मतलब क्या, कोई भी बैक्टीरिया घुस गया आपके ब्लड में, आ, कोई भी आपको इन्फेक्शन हो गया, कोई वायरस घुस गया, तो उसको मारने में आपका हेल्प करेगा कौन सा आपका, दैट इज गैमा ग्लोब्यूलिन। और लास्ट हम लोग बात करते हैं फाइब्रिनोजन की। अगर मैं फाइब्रिनोजन की बात करूं तो इसका फंक्शन होता है बच्चों ब्लड क्लॉटिंग को रोकना, ठीक है। जैसे मान लो कभी आपको चोट लग गई तो वहां से ब्लड फ्लो होने लगता है और कुछ टाइम बाद आप लोग नोटिस करोगे कि वो ब्लड फ्लो अपने आप बंद हो जाता है, सही है। वो ब्लड फ्लो ज्यादा टाइम तक होता नहीं है, वो अपने आप क्या हो जाता है, ब्लड बंद हो जाता है, सही है। अगर ऐसा ना हो तो क्या होगा, अगर आपको एक बार चोट लग गई तो हमेशा वहां से ब्लड ही निकलता रहेगा, ब्लड ही निकलता रहेगा, समझ रहे हो, आपकी बॉडी से कितना ब्लड वेस्ट हो जाएगा भाई। तो इसका मतलब वहां से ब्लड ना निकले, दैट्स वाई मुझे उस ब्लड को क्लॉट क्लॉट करना पड़ेगा, उस पोजीशन को क्लॉट करना पड़ेगा। तो ब्लड क्लॉटिंग के लिए, ठीक है, कौन आपका रिस्पॉन्सिबल है, कौन सा प्रोटीन रिस्पॉन्सिबल है, दैट इज फाइब्रिनोजन। इसको हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे, टेंशन मत लो। एक टॉपिक है आपका ब्लड, अभी इतना समझ लो, ब्लड क्लॉटिंग के लिए कौन यूजफुल है आपके, फाइब्रिनोजन। और इसको बनाता कौन है, इसको बनाता है लिवर सेल। क्लियर है, समझ में आ गया, समझ में आ गया। सो I guess हम लोग ने प्लाज्मा को ऑलरेडी डिस्कवर कर लिया, ठीक है, समझ में आ गया। फॉर्म्ड पार्टिकल की बात करें, अगर इसकी बात करें तो तीन प्रकार के फॉर्म्ड पार्टिकल हैं, ध्यान से सुनो। अगर हम सेल्स की बात करें या फिर फॉर्म्ड पार्टिकल की बात करें तो तीन हम लोग को पढ़ने हैं, तीन हम लोग को पढ़ने हैं। सबसे पहला है आरबीसी, ठीक है, सबसे पहला क्या है, आरबीसी, जिसको फुल, जिसका फुल फॉर्म क्या है, रेड ब्लड सेल, ठीक है। अच्छा, इसी को ही इरिथ्रोसाइट भी कहते हैं, इरिथ्रोसाइट भी कहते हैं। मतलब क्या है इरिथ्रोसाइट वर्ड का, इरिथ्रो का मतलब होता है रेड और साइट का मतलब क्या होता है, सेल, ठीक है। तो रेड कलर का जो सेल है उसे हम लोग क्या कहेंगे, दैट इज आरबीसी। सबसे ज्यादा यही प्रेजेंट होता है, समझ में आई बात, ठीक है। इसको हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे, टेंशन मत लो। फिर नेक्स्ट होता है बच्चों हमारा डब्ल्यूबीसी, ठीक है, इसको हम लोग कहते हैं व्हाइट ब्लड सेल, ठीक है। इसे हम लोग क्या बोलते हैं, it is a white blood cell, और या फिर इसे आप ल्यूकोसाइट भी कह सकते हो। एक्चुअल में ये व्हाइट नहीं होते, एक्चुअल में कलरलेस होते, ठीक है। तो कलरलेस तो बोल नहीं सकते किसी चीज को, तो उसको हम लोग व्हाइट नाम दे देते हैं, सही। It is a white blood cell, या फिर आप इसे ल्यूकोसाइट कह सकते हो। और लास्ट है हमारे प्लेटलेट्स, प्लेटलेट्स, क्लियर है, ठीक है। प्लेटलेट्स एक्चुअल में कोई सेल नहीं है, प्लेटलेट्स बड़े बड़े सेल्स के टुकड़े होते हैं, ठीक है। जब सेल्स का फॉर्मेशन होता है ना तो बहुत बड़े बड़े सेल बनते हैं और उन सेल्स के छोटे छोटे टुकड़े हो जाते हैं और वो कहलाते हैं आपके प्लेटलेट्स। प्लेटलेट्स को थ्रोम्बोसाइट भी कहते हैं, समझ में आई बात, ठीक है। सो आई होप आप लोग को पार्टिकल्स के ना, नाम पता चल गए होंगे, सेल्स के नाम पता चल गए होंगे। तीन प्रकार के सेल्स हम लोग को पढ़ने हैं, एक आपका आरबीसी, एक आपका डब्ल्यूबीसी और एक आपके प्लेटलेट्स। क्लियर है? तो ये आपके सेल्स के तीन टाइप है। और अगर मैं बात करूं प्लाज्मा के, तो प्लाज्मा दो चीजों से बना है, एक आपका वाटर और एक आपके कुछ प्रोटीन्स। प्रोटीन्स में आपको एल्ब्यूमिन, ग्लोब्यूलिन और फाइब्रिनोजन के नाम याद रखने हैं। क्लियर है? और भी बहुत सारी चीजें होती है, न्यूट्रिएंट्स होते हैं, आयन होते हैं, हार्मोन्स होते हैं, और भी बहुत सारी चीजें होती हैं, एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं, कोलेस्ट्रॉल होता है, और भी बहुत सारी चीजें आपके ब्लड में मिली हुई रहती हैं। सही है, लेकिन उसको हम लोग कंसिडर नहीं करेंगे, अभी हम लोग सिर्फ इन दो चीजों को कंसिडर करते हैं। क्लियर है? सो आई होप आप लोग को यहां तक चीजें समझ में आ गई होंगी। जो नेक्स्ट लेक्चर होगा उसके अंदर हम लोग ब्लड के जो सेल्स हैं उनको डिटेल में डिस्कस करेंगे, जानेंगे कि आखिरकार वो कैसे बनते हैं, कैसा कैसा उनका शेप होता है, कितने टाइप्स के सेल्स होते हैं, वो सारी चीजें हम लोग अगले लेक्चर के लिए रखते हैं। सही है? सो आई होप आप लोग को आज का ये जो वीडियो है समझ में आया होगा, बहुत सारी नई नई चीजें आप लोग को सीखने के लिए मिली होंगी। वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर से कर देना, चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब जरूर से करके जाना, और जो बेल आइकन है उसे भी ऑल पे सेट कर देना। क्लियर है? तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कीप स्टडी।